हड्डियाँ काफ़ी मजबूत होती हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती हैं, इतना कि हमारे पूरे शरीर को ढांचा देती हैं और हमारे पूरे शरीर के वेट को कैरी करती हैं। लेकिन जब इन्हीं हड्डियों पर बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग फोर्स लगता है या फिर एक ही जगह पर बार-बार चोट लगती है तो ये बोन्स फ्रैक्चर्ड हो जाती हैं, यानी टूट जाती हैं। और ये हड्डियों का फ्रैक्चर कितने प्रकार का होता है, आज इस वीडियो में हमें यही जानना है। देखिए, सबसे पहले प्रकार का जो bone fracture है उसे ट्रांसवर्स फ्रैक्चर या क्लोज्ड फ्रैक्चर कहते हैं। इसमें बोन एक सीधी लाइन में टूटता है। दूसरे प्रकार का जो bone fracture है उसमें क्या होता है, इसमें बोन तो एक सीधी लाइन में ही टूटती है, लेकिन ये टूटी हुई हड्डी हमारे स्किन के बाहर निकल जाती है और स्किन के बाहर से भी इस बोन को देखा जा सकता है। इसे ओपन कंपाउंड फ्रैक्चर कहते हैं। तीसरे प्रकार का bone fracture होता है ऑब्लिक फ्रैक्चर। इसमें bone fracture डायगनली यानी ऑब्लिक आकार में होता है। चौथे प्रकार का जो bone fracture है उसे ऑब्लिक डिस्प्लेस्ड bone fracture कहते हैं। इसमें फ्रैक्चर्ड हुआ बोन ऑब्लिक लाइन में तो होता ही है, साथ ही साथ इसमें टूटी हुई बोन बाहर की ओर डिस्प्लेस्ड भी हो जाती है। पांचवें प्रकार का जो bone fracture है उसे कम्यूनिटेड bone fracture कहते हैं। इसमें क्या होता है, इसमें हड्डी कई सारे छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट जाती है, लगभग तीन से ज्यादा टुकड़ों में। छठे प्रकार का जो bone fracture है इसे सेगमेंटल bone fracture कहते हैं। इसमें जो बोन है वो एक छोटे से सेगमेंट के रूप में टूट जाता है। वही सातवें प्रकार का जो bone fracture है उसे ग्रीन स्टिक bone fracture कहते हैं। इसमें बोन या तो हल्का सा क्रैक हो जाता है या बेंड हो जाता है, लेकिन इसमें बोन दो अलग-अलग भागों में टूटती नहीं है। आठवें प्रकार का जो bone fracture होता है उसे स्पाइरल bone fracture कहते हैं। इसमें जो bone fracture की लाइनिंग है वो एक स्पाइरल आकार में होती है, यानी थोड़ा घुमावदार आकार में होती है। इस प्रकार का जो bone fracture है ये सामान्यतया बोन के ट्विस्ट हो जाने पर होता है। नौवें प्रकार का bone fracture है एवल्स्ड bone fracture. इसमें क्या होता है, इसमें बोन का बहुत ही छोटा सा पार्ट लिगामेंट या टेंडन के खिंचाव की वजह से अपने मेन पार्ट से अलग हो जाता है। और आपको ये बात पता ही होगा कि लिगामेंट और टेंडन जैसी चीजें मसल या बोन के जॉइंट्स पर होती हैं, इसीलिए ये वाला bone fracture अधिकतम जॉइंट्स पर होता है। मैं उम्मीद करता हूं कि एक बहुत ही ज्यादा छोटे से वीडियो में बहुत सारी जानकारी दे पाने में मैं सक्षम हो पाया हूं।